नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग आशा करता हूँ, अच्छे होगे, स्वस्त होगे और फिट होगे आज दोस्तों आप लोगे बीच में ऐसा टॉपिक लेका आया हूँ, जिसको नॉर्मल से नॉर्मल आदमी, बड़े से बड़ा आदमी हर कोई खाता है और हर कोई इसको खा भी सकता है, क्योंकि वह ऐसी कोई चीज निया कि जौट ज्यादा मेहंगी है या बहुत जादा सस्ती है, तो इसी के साथ मैं शुरुवात करने जा रहा हूँ, आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, मुफली के बारे में जिसको चार नाम उसे जाना आता है, एक तो मुफली कहा जाता है, दूसरा उसको पीनट भी कहा जाता है, और साथ में उसको अर्थनट और साथ में उसको ग्राणनट भी कहा जाता है, ये हमारी बोडी के लिए, बहुत ही बहतरीन और बहुत ही अच्छी चीज है, प्रोटीन क भरपूर स्रोथ है दोस्तों आपका मुफली में इसलिए क्रिप्या करके रोज मुफली का एक मुठी तो कम से कम दॉर्मल आप सेवन करिए और सबसे बड़ी बात है जो लोग जिम जाते हैं एक्सरसाइस करते हैं उनके लिए में एक चीज बताना चाहूंगा आपको कि जो ज खाने से कई चीजों में आपको राहत देता है कई बिरवारियों से आपको बचाता है क्योंकि इसका नाम ही मुफली है पीनट है ग्राउनट है और अर्थ है एक NCBI के अनुसार ये बताए गया है कि अगर आप मुफली का सेवन करते हैं तो हिर्दे रोक जैसे बड़ी खतरन करने का रिजनरी रहता है कि इसमें mono unsaturated fatty acid होता है दोस्तों जो हमारी body के लिए बहुत ही अच्छा है और जाता इसका लोंग यूज करते हैं सर्दी को टाइम पर तो मैं आपसे बताऊंगा सर्दी को टाइम अगर आप इसका यूज करेंगे तो इसमें सबसे बड़ी आपक करेंगे तो काफी हद तक आपको अराम मिलेगा और सबसे बड़ी बात है आज कल एक क्रेसल रखाया है पीनट बटर का दोस्तों पीनट बटर जो आदमी exercise करता है बौडी मनाता है मैं उनके लिए बार आप कहना चाहूंगा प्लीज और प्लीज आप पीनट बटर का यूज करके देखिए इसमें प्रोटीन और फाइबर भर पूर मात्रा में होता है और सबसे बड़ी बाद एक ची और बताना जाओंगा विटाइमीन ई इसमें बहुत होता है जो हमारी चहरे के लिए गलो अच्छा बनाता है अगर जो आदमी मूफली का सेवन रोज करेगा मैं खनीज, Mono Unsaturated Fatty Acid, Zinc, Magnesium, Fiber, Vitamin E, Calcium वसा जैसी चीजें पाई जाती हैं तो इसलिए प्लीज मूफली का सेवन करिए और आपकी सेथ बहुत अच्छी रही है इसमें कुछ नुकसान में आपको बताना चाहूँगा इसमें पहले में आपको यह बुला जाओंगा कि चैनल का है आपको पताइए होगा भरत पांडे बाबा तो अब मैंज के आपको दुशान बताना जारह हूँ जयादा खाने से अगर इसकी तासीर बहुत गर्म होती है इसलिए इसका हट से जादा सेव नागरीब और खास तरह पे जो पित्तर होगी है उनके लिए मैं स्पेशली जाओंगा अगर आप जादा पित्तर होगी हो तो आप इसको जादे यूज़ करोगा तो आपके उसमें में हलके फिल के दाने भी निकल सकते है क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है तो आप नॉर्मल वे में इसको ले सकते है इसके खाने के तरीके है इसको आप भीगो के भीखा सकते है इसको आप भून कर भीखा सकते है और इसको आप उबाल कर भीखा सकते है मुफली को उबाल के खाने में उसके पोशक तत्व में भरपूर मातरा में अच्छे तरीके से वैसे के वैसी रहते हैं और परपूर मातरा में इसका तत्व इतना अच्छा हो जाता है कि आपके बोड़ी के लिए बहुत भेतरिन रहता है पेट केले अच्छा रहता है गैस केले अच्छा रहता है भीगो करें भीगो करें इसको खाईए और साथ में एक चीज़ और मैं आपको लास बार बताना चाहूंगा इसको भून की भीखाईए और मुफली का अनन्द लीजिए क्योंकि यह ऐसी चीज़ है यह फली भी है और है और सबसे बड़ी बात है कि हर आदमी इसका सेवन कर सकता है तो प्लीज और मैं आपसे लास बार कहना चाहूंगा कि भरत पांडे बाबा चैनल को लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें नमस्कार जैहिंद जैभारत